मकर संक्रांती के मौके पर रहुई प्रखंड के उप्रमुख राकेश रंजन के द्वारा भद्वा गाउ में दही चूडा भोज का आयोजन किया गया, जिसमें प्रखंड खेत्र के कई मुखिया, पंचायत समिती सदस्य, जिला परिशत सदस्य के अलावा कई गण्मान्य लोग मौजूद हुए. इस मौके पर उप्रमुख राकेश रंजन ने कहा कि ऐसे आयोजन से सभी जन प्रतिनिधियों को एक दूसरे को समझने का मौका मिलता है। इस मौके पर इस कार्यक्रम के सन्योजक डॉक्तर अभिशेक कुमार ने कहा कि राजनीतिक दृष्टिकों से कुर्मी समाज आज काफी पीछे हैं और हम धीरे-धीरे अलग भी होते चले गए। इसलिए अखिल भारतियक शत्रिय महास आके बैनर तले सभी को जोडने की कवायत चल रही है। इस बैनर के तले कुर्मी समाज को आगे बढ़ाना भी एक अहम मुख्य उद्देश है। इस मिलन समारोह सह दही चूडा भोज कार्यक्रम में बिहार शरीफ और आसपास के इलाकों के कुर्मी समाज के लोगों ने शिर्कत की। चवज मकर संग्रांती के उपलच पर हम पूरे परखंडवासी को अमंद्रित किये हैं दही चूडा का जिसमें सभी रहोज परखंड के जितने भी परतिनिदित कर रहे हैं मुख्या, पैंचाय समीती, जिला परसत और जितने भी अश्टाफ हैं ब्लोग का उनको हम अमंद् कुर्शिस करेंगे कि जैसे आज हम लोग भाहिचारे के साथ में आज चुडादे ही मना रहे हैं उसी भाहिचारे के साथ में अपने ब्लोग में सर्वगणनी विकास के लिए एकत्रित हो कर करके और अपने ब्लोग को विकास करेंगे अखिल भारती है कुर्मी चात्रिय महासवा की ओर से सभी कुर्मी समाज के लिए दही चुड़ा का आयोजन किया गया, मिलन का आयोजन किया गया उद्यस क्या है इसका? इसका उद्यस है कि हम लोग पड़े लिखे हो गए, दिरे दिरे अलग अलग होते चल गए अधिरे दिरे इसके बाइनर तले सब को लाना है, सब को एकत्र करना है, और इसका उद्यस ही है, सब को आगे बढ़ाने में मदद करना है जिले से है या फिर सिर्फ विहार से पकाटाउट से? यहां के अधियक्ष है, दॉप्टर सेमनलायन से?